जी हाँ, जिस शहनाज कौर गिल को बिग बॉस तेरह में सबसे कम प्राइस पर रखा हुआ था, सबसे कम प्राइस की कंटेस्टेंट थी, तो वही शहनाज कौर गिल अब जो है बिग बॉस तेरह से बाहर आकर लाखों लाखों करोड़ों करोड़ों रुपए की ड्रेस पहन रही हैं, सैंडल्स पहन रही है। दरअसल आपको बता दें, शहनाज के सैंडल को लेकर खबर सामने आई है, जो कि the Kapil Sharma show में ऊंची हील की ब्लैक कलर की सैंडल पहनकर गई थी। उसे लेकर जो है, उसकी प्राइस को लेकर जो है खबर सामने आई है। उसका प्राइस सुनकर रश्मि देसाई से लेकर माहिरा शर्मा तक के सभी के होश उड़ गए हैं। दरअसल आप जानते ही हैं कि बाबा सिद्दीकी की इफ्तार पार्टी में, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि रश्मि देसाई ने किस प्रकार से शहनाज से मुंह फेरा, शहनाज को इग्नोर किया। ये वही शहनाज हैं जिसको इफ्तार पार्टी में बाबा सिद्दीकी और उनकी बेटी, उनकी डॉटर ने जो है खुद इतना ज़्यादा प्यार दिया था, जो कि आप वीडियो देख ही रहे हैं इस वक्त। इस शहनाज को आपको बता दें, रश्मि देसाई और माहिरा शर्मा और बहुत से बिग बॉस थर्टीन के जो कंटेस्टेंट थे, शहनाज से जलने वाले, उन सभी ने इग्नोर किया। लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है जब सलमान खान स्वयं शहनाज को रिसीव कर रहे हैं, शहनाज को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, तो इन सभी बातों का मायने तो रखता ही नहीं कुछ भी। जैसे कि आप सभी जानते हैं, शहनाज कौर गिल ने खुद अभी हाल ही में अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में ये जाहिर किया था कि बिग बॉस तेरह शो में जब वो आई थी तो उन्हें सबसे कम पैसे मिले थे। बताया जा रहा है पचास हज़ार, पहले जो खबर आई थी पचास हज़ार पर डे शहनाज को मिल रहे थे, लेकिन वहीं जब शहनाज ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में जो है किसी का भाई किसी की जान के प्रमोशन के दौरान इंटरव्यू दिया और उसमें शहनाज ने खुलासा किया, उन्होंने बताया कि पचास हज़ार पर वीक मिला करते थे शहनाज को। वहीं सबसे कम प्राइस की कंटेस्टेंट थी, तो वहीं आपको बता दें अब लाखों लाखों रुपए की सैंडल्स जो हैं शहनाज के होते हैं। दरअसल the Kapil Sharma show में जो शहनाज ने अपने लुक को चार चांद लगाए थे और सभी शहनाज के हॉटनेस को देखकर जो हक्के बक्के रह गए थे। दरअसल अगर आप ध्यान दें शहनाज के हील्स पर, तो शहनाज जिस प्रकार से चल रही हैं, आपको बता दें ये कैट वॉक जो है शहनाज का, ये पचास लाख की बता जा बताई जा रही है सैंडल है शहनाज की। लेकिन हम तो यही कहेंगे कि पचास लाख की हो या पचास हज़ार की या पचास रुपए की, शहनाज जो भी पहनती हैं सब अच्छा लगता है शहनाज पर। अब पहली बार ऐसा कभी किसी ने देखा होगा कि इंटरव्यू के दौरान जो है इस प्रकार से ब्रांड की प्रमोशन कर कर रहा हो कोई, लेकिन शहनाज देखिए कितने कॉन्फिडेंस के साथ जो है लिपस्टिक ब्रांड की प्रमोशन करती हुई नजर आ रही हैं, जिसके लिए शहनाज ने खूब सुर्खियां बटोरी। वहीं हर कंटेस्ट, हर स्टार को स्टार ने जो है किसी का भाई किसी की जान के जो जितने भी को स्टार हैं सभी ने इंटरव्यू दिया, लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चित नाम जो रहा सोशल मीडिया पर वो रहा शहनाज का। वेल, शहनाज की ब्लैक कलर की कैट वॉक करती हुई ड्रेस कैसी लग रही है, सैंडल कैसी लग रही हैं, क्या शहनाज जो भी पहनती हैं उसमें शहनाज आप सभी को अच्छी लगती हैं? ज़रूर कमेंट कीजिए। The Kapil Sharma show अभी तक आपने देखा कि नहीं देखा ये भी ज़रूर बताइएगा, और देखा तो शहनाज का रोल आप सभी को कैसा लगा।